दुर्ग शहर में एक के बाद एक घटना से शहर में संसनी फैल गई दुर्ग शहर के शिवपारावाड में टीवी के रिमोट की चक्कर में मारपीट की घटना हो गई दुरुके शियपारा वाड में रईवार को हुई मारपीट में आपको बता दें कि टीवी के रिमोट के चक्कर में दो लोगों के बीज आपस में इतनी बहस हुई कि मामला खून खराबे तक पहुच गया इस मारपीर की घटना में पुलिस के मुताबिक आरोपी संतोष धिमार उर्फ बादशा ने राकेश तिवारी उर्फ गोलु को प्रान घा तक तावर तोड सीर बर वार कर दिया जिससे की राकेश को गम भीर चोटे आई है मौके पर पहुची कोटवाली पुलिस ने आरोपी को गिरफतार भी कर लिया है साथी गंबीर रूप से घायल राकेश का हिलाज रैपूर के अस्पताल में चल रहा है एसीन नियूस के रिए दुरुगसे नसीम फारुकी की रिपोर्ट